अस्सलाम वालेकुम friends, it's me Aliya Khan, UK education consultant at Noman Chattha solicitors. आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी how to prepare for credibility interview. So सबसे पहले क्रेडिबिलिटी इंटरव्यू होता क्या है? Guys, credibility interview is a part of your visa application process. जो भी यूके की वीज़ा के लिए अप्लाई करेगा उसको ये इंटरव्यू देना पड़ेगा। uh, ये इंटरव्यू कैसे होता है और कब होता है? सो गाइस, ये इंटरव्यू जो है जब आप एम्बेसी में अपने बायोमेट्रिक्स देने जाएंगे तब ये इंटरव्यू लिया जाता है एम्बेसी की तरफ से। और अगर उस टाइम किसी स्टूडेंट का ये इंटरव्यू नहीं होता सो उसको अलर्ट हो जाना चाहिए, क्योंकि जब तक उसके वीज़ा का कोई भी रिस्पांस नहीं आता, रिफ्यूज़ल या प्रूफ, तब तक जो है उसको एम्बेसी कभी भी इंटरव्यू के लिए बुला सकती है। ठीक है, अब ये इंटरव्यू लेता कौन है? ये इंटरव्यू जो है वो वीज़ा ऑफिसर लेता है जो कि यूके में होता है, और क्योंकि वो यूके से बैठ के इंटरव्यू लेगा इसीलिए ये इंटरव्यू या तो ऑन कॉल होता है या फिर वीडियो कॉल पे होता है। वीडियो कॉल में वो ज़ूम या स्काइप किसी पे भी आपका इंटरव्यू ले सकते हैं। थर्डली, ये इंटरव्यू जो है वो thirty to one hour, thirty minutes to one hour का होगा। ठीक है, क्योंकि ये एक डिटेल्ड इंटरव्यू होता है। और इस इंटरव्यू की पर्पस क्या है? इस इंटरव्यू की पर्पस मेनली ये वीज़ा ऑफिसर ने चेक करना होता है कि जो भी स्टूडेंट अप्लाई कर रहा है यूके वीज़ा के लिए वो एक जेन्युइन स्टूडेंट है या नहीं, या उसकी इंटेंशंस यूके में पढ़ने की नहीं है और वो जस्ट यूके में आना चाहता है और उसने सिंपलेस्ट और ईजीएस्ट वे जो उसको लगा वो उसने student visa का ले लिया। सो, ये चेक करने के लिए इंटरव्यू लिया जाता है। प्लस इस इंटरव्यू में आपकी इंग्लिश प्रोफिशिएंसी भी चेक की जाती है कि आपका इंग्लिश स्पीकिंग लेवल जो है वो यूके की रिक्वायरमेंट्स को मीट करता है या नहीं। सो this credible interview आपकी क्रेडिबिलिटी को चेक करेगा कि आप यूके आने के लिए जेन्युइन स्टूडेंट हैं या नहीं, प्लस ये आपकी इंग्लिश को टेस्ट करते हैं। ठीक, अब इसके बाद अब इसके बाद मैं आपको बताती हूँ कि इस इंटरव्यू के लिए आपको प्रिपेयर कैसे करना है। मेक श्योर कि जो भी क्वेश्चन हो उसका आप जेनेरिक आंसर ना दें। जेनेरिक आंसर से मेरा मतलब है कॉमन जो आपको वेबसाइट्स में मिल जाएंगे आंसर, आप गूगल करेंगे तो आपको जो जेनेरिक आंसर्स मिल जाएंगे वो आपने नहीं देने। जो भी वीज़ा ऑफिसर आपका इंटरव्यू लेगा उसने मेनली ये चेक करना है आपकी इंटेंशंस, कि आपकी इंटेंशंस यूके आने की क्या हैं। सो मेक श्योर कि आपके जो आंसर्स हैं वो ट्रू होने चाहिए और जेन्युइन होने चाहिए। आप जेनेरिक आंसर्स नहीं दे सकते। प्लस आपने डुअल इंटेंशंस वाले आंसर नहीं देने। डुअल इंटेंशन से मेरा मतलब है लाइक हम सबको पता है यूके में post study work to where का ऑफ़र हो रहा है, बट इसका मतलब ये नहीं है कि आप वहाँ पर इंटरव्यू के टाइम बोल दें कि जी हमने दो साल का जो हमें वर्क परमिट मिल जाएगा और हम वहाँ वर्क कर लेंगे। इससे क्लियरली पता चल जाएगा कि आपकी इंटेंशन वहाँ पे वर्क करने की है। नो डाउट अगर हमारी वहाँ इंटेंशन वर्क करने की है तब भी हम वीज़ा ऑफिसर को ये नहीं बता सकते कि we are not a genuine student, इससे आपका वीज़ा अप्रूव नहीं करेगा, ठीक है। अब हम आ जाते हैं मेन क्वेश्चंस पे कि मेन क्वेश्चंस क्या हो सकते हैं जो वीज़ा ऑफिसर पूछ सकता है। तो गाइस जो मोस्ट आस्क्ड क्वेश्चन होते हैं वो मैं आपको बता देती हूँ। उसमें सबसे पहले वीज़ा ऑफिसर का क्वेश्चन होता है why not Pakistan, why not your homeland, आप यूके क्यों चूज़ कर रहे हैं स्टडीज़ के लिए, पाकिस्तान में क्यों नहीं कर रहे हैं। तो इसका आंसर आप इस तरह से दे सकते हैं कि पाकिस्तान और यूके के कंपैरिजन अगर आप किया जाए तो यूके नो डाउट यूके की जो डिग्री है वो वर्ल्ड वाइड रिकग्नाइज है और पाकिस्तान की ऐसे नहीं है। हाँ, पाकिस्तान में भी काफ़ी अच्छी रैंक्ड यूनिवर्सिटीज़ हैं, बट you can say कि पाकिस्तान की यूनिवर्सिटीज़ जो हैं बहुत कम हैं, जो टॉप रैंक यूनिवर्सिटीज़ हैं, और उसमें भी लिमिटेड सीट्स होती हैं क्योंकि पाकिस्तान की पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, जिस वजह से हर स्टूडेंट जो है ये अपॉर्चुनिटी अवेल नहीं कर सकता कि वो पाकिस्तान की जो दो तीन वर्ल्ड रैंक्ड यूनिवर्सिटीज़ हैं उनमें पढ़ सकें, ठीक है। उसके अलावा आप यूके की रैंकिंग बता सकते हैं यूनिवर्सिटीज़ की, और यूके की फैसिलिटीज़ बता सकते हैं, और यूके का जो भी वहाँ पर लिविंग स्टैंडर्ड है ये सब आप बता सकते हैं, और यूके में एक्सपोजर बहुत अच्छा है। सो ये सारे पॉइंट्स आप उसमें अपने आंसर में इंक्लूड कर सकते हैं। सेकंड क्वेश्चन हो सकता है आपका क्रेडिबिलिटी इंटरव्यू का हो सकता है कि why not any other English speaking country, जैसे कि कनाडा है, ऑस्ट्रेलिया है, यूएसए है, आप इनको क्यों नहीं चूज़ कर रहे और आप यूके को ही क्यों चूज़ कर रहे हैं। सो गाइस इसमें आप इन सब कंट्रीज़ का यूके के साथ कंपेयर कंपैरिजन करके बता सकते हैं कि यूके में जो है वो फ़ीस स्ट्रक्चर कम है as compare to Canada. Canada में जो टेम्परेचर है वो काफ़ी लो हो जाता है, यूके में मॉडरेट रहता है। उसके अलावा आप रैंकिंग का बात कर सकते हैं और सारे यूके के आप पॉइंट्स बता सकते हैं कि यूके में रहने के क्या क्या बेनिफिट हैं और जो कि आपको कनाडा और ऑस्ट्रेलिया में नहीं मिलेंगे। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन आ जाता है वाई दिस यूनिवर्सिटी, कि आपने यही यूनिवर्सिटी क्यों चूज़ किया। तो जब भी कोई स्टूडेंट यूके के लिए अप्लाई करता है तो वो एक यूनिवर्सिटी में अप्लाई नहीं करता, वो दो से तीन यूनिवर्सिटीज़ में अप्लाई करता है जहाँ से उसे ऑफ़र आ जाए। सो जिस भी यूनिवर्सिटी में आपने अप्लाई किया होगा at the time of your application process, आप उन बाकी यूनिवर्सिटीज़ का इस यूनिवर्सिटी से कंपेयर करके बता सकते हैं कि ये रैंकिंग वाइज अच्छी है, इसका फ़ीस स्ट्रक्चर आप डिस्कस कर सकते हैं, फैसिलिटीज़ डिस्कस कर सकते हैं, और आप उसके अलावा उसकी लोकेशन का बता सकते हैं कि लोकेशन आपको सूटेबल थी। ये चीज़ें आप इस आंसर में अपनी डाल सकते हैं।
अब उसके बाद आ जाता है वाई दिस कोर्स, कि आपने वो कोर्स क्यों लिया। सो गाइस, कोर्स का मैंने आपको पहले भी वीडियो में बताया था कि कोर्स जो है वो आपकी या तो प्रीवियस स्टडीज़ से रेलेवेंट होना चाहिए या फिर आपके एक्सपीरियंस से रेलेवेंट होना चाहिए। तो उसमें आप यही बता सकते हैं कि आपकी प्रीवियस स्टडीज़ से रेलेवेंट ये कोर्स था और इस कोर्स के मॉड्यूल्स आप बता सकते हैं कि इंटरेस्टिंग मॉड्यूल्स थे, ये सब आप इस चीज़ में, इस आंसर में कोट कर सकते हैं। उसके बाद आ जाता है क्वेश्चन <coughs> आपके फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट्स के आप इस कोर्स को पढ़ने के बाद अपना फ्यूचर क्या देख रहे हैं। सो गाइस, इसमें आपने ये ज़रूर बताना है कि आपका वापस अपनी कंट्री में आने के बाद फ्यूचर क्या होगा, क्योंकि एट द एंड हमने यही शो करना है कि हमने पाकिस्तान वापस आना है। सो, इसमें आप ये क्वेश्चन में अपने फ्यूचर प्रोस्पेक्ट में आप ये बता सकते हैं कि आपका जो आपकी फैमिली के साथ एक बहुत स्ट्रॉन्ग इमोशनल टाई है, जिसकी वजह से आप वापस अपनी कंट्री में ज़रूर आएंगे, आपके पेरेंट्स इस कंट्री में हैं और फ्यूचर में जो है आपको क्योंकि यूके की डिग्री होगी, सो ये बात तो सब मानते हैं कि पाकिस्तान में जो जॉब्स हैं वो फ़ॉरेन होल्डर्स, फ़ॉरेन डिग्री होल्डर्स को ज़्यादा दी जाती हैं और उनका सैलरी पैकेज भी अच्छा होता है। सो इसमें आप जो है सैलरी पैकेजेस के बारे में बता सकते हैं कि फ़ॉरेन डिग्री होल्डर्स को पाकिस्तान में अच्छे पैकेज पे जॉब मिलती है। प्लस आप एक दो जो भी आपने अपने फ्यूचर के लिए सोची भी होंगी ऑर्गेनाइजेशन जहां आपने जॉब करनी है उनका बता सकते हैं और ये सब चीज़ें आप इस क्वेश्चन में अपने इंक्लूड कर सकते हैं। <coughs> इसमें आपने वीज़ा ऑफिसर को श्योर करना होता है कि आपके पास फंड्स अवेलेबल हैं अपने प्रॉपर ड्यूरेशन के लिए, जितने टाइम भी आप स्टडी के लिए जा रहे हैं। अगर किसी की वन ईयर से ज़्यादा की स्टडीज़ है तो उसके पास प्रॉपर फंडिंग है। और इसमें आप अपनी बैंक स्टेटमेंट जो आपके पेरेंट्स की लगेगी, मैंने आपको पहले भी बताया था, वो इसमें शो कर सकते हैं कि जेन्युइनली वो फंड्स आपके पास अवेलेबल हैं। उसके बाद क्वेश्चन आ जाता है कि आप वहाँ पर यूके में कहाँ पर रहेंगे। सो गाइस, अकोमोडेशन में आप इजीली बता सकते हैं, यूके में प्राइवेट अकोमोडेशन भी होती है और यूनिवर्सिटी अकोमोडेशन भी होती है। सो, अगर जिस यूनिवर्सिटी में आपने अप्लाई किया है वो यूनिवर्सिटी अकोमोडेशन दे रही है तो आप उस अकोमोडेशन का बता सकते हैं, या फिर आप प्राइवेट अकोमोडेशन का सर्च कर सकते हैं जो कि आपको यूनिवर्सिटी की साइट पर भी ऑप्शन मिल जाएंगे और प्लस आप गूगल भी कर सकते हैं। सो, आपने अकोमोडेशन के एंड में ये ज़रूर बोलना है कि अभी आपने अकोमोडेशन कंफर्म नहीं किया, जब आपको वीज़ा मिल जाएगा तो आप अकोमोडेशन कंफर्म कर देंगे। सो सो गाइस, जैसे मैंने आपको बताया था कि ये जो इंटरव्यू होगा, क्रेडिबिलिटी इंटरव्यू, ये वीडियो के थ्रू होगा, वीडियो लिंक है लाइक जूम या स्काइप पर। सो, अगर किसी को भी हियरिंग में कोई इशू आता है, लाइक इंटरनेट इशू हो जाता है या कुछ भी, जो पाकिस्तान में हमारे मेनली इशू आता रहता है वो है नेट इशू। तो अगर किसी को भी On time of your interview कोई नेट का इशू आ रहा है तो आपको उसी टाइम वीज़ा ऑफिसर को बताना है ताकि उसको पता हो कि ये टेक्निकल इशू है और आपको जो है वो इंग्लिश का कोई इशू नहीं है, लाइक आपको हेयरिंग का कोई इशू नहीं है। सो उस टाइम आप इस चीज़ को पॉइंट आउट कर दें कि आपके नेट में इशू है या उसे रिपीट करने का कह दें question, सो ही मे नो कि आपको क्या इशू आ रहा है, जिससे आपके इंटरव्यू पे कोई भी अफेक्ट ना हो। सो गाइस, जैसे ही आपका इंटरव्यू कंप्लीट हो जाता है, you are one step closer to your study abroad. So guys, that's all for today. We Noman Chattha solicitors are here at your service. अगर आपको कोई भी असेसमेंट करवानी है या अपना केस परस्यू करवाना है, so you can contact us. अगर आपको कोई भी क्यूरी या कोई भी क्वेश्चन है तो वो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, और अगर आपको केस परस्यू करवाना है या असेसमेंट करवानी है so you can contact us. हमारा मेन Head Office जो है वो लाहौर कलमा चौक सेंचुरी टावर में है। You can visit us Monday to Saturday. और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो do like the video, subscribe our channel and also press the bell icon. Till our next video मुझे इजाज़त दीजिएगा एंड अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।